दल और ये तमाम जो आर एस एस के और बी जे पी के जो और बहुत सारे पन्ना प्रमुख वगैरह इस तरह के जो उनके हैं, ऐसा ही ये जो है E D, C B I, ये सब इनके इन शाखाओं के हिस्सेदार हैं। तो टिकट तो इन लोगों की सुनिश्चित थी ही थी, लेकिन जीत सुनिश्चित कर दी।
टाइमिंग को लेकर कुछ सवाल उठ रहे हैं कि दो दिन पहले अमित शाह आते हैं महेंद्रगढ़ में, उसके बाद दो दिन के बाद ED की Raid शुरू हो जाती है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा को परेशान करने की तैयारी तो नहीं है ये? भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेता कह रहे हैं कि कांग्रेस के कुछ नेता हमारे टच में हैं, और अब इधर भी कांग्रेसी नेता कहने में लगे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के भी कुछ नेता हमारे टच में हैं। दक्षिण हरियाणा के दो दिग्गज नेता आजकल भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में बयानबाजी नहीं कर रहे हैं। तो क्या कहेंगे कि कौन टच में है raj babbar के इस वक्त, किसको ज्वाइन कराने वाले हैं दक्षिण हरियाणा की राजनीति में? विधानसभा चुनाव भी नज़दीक है, सुगबुगाहट है कि raj babbar अब लोकसभा चुनाव के बाद विधानसभा चुनाव की तैयारी कर रहे हैं, पारी खेलने की तैयारी कर रहे हैं, ताल ठोकने की तैयारी कर रहे हैं। हरियाणा विधानसभा चुनाव से पहले हरियाणा में ED की एंट्री हुई है। ED ने दो कांग्रेसी नेताओं पर Raid की, जिसमें राव दान सिंह, उसके बाद सोनीपत से विधायक Surendra panwar को गिरफ्तार किया गया। इस मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए कांग्रेस के दिग्गज नेता raj babbar जी हैं। इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि सर, लोकसभा चुनाव से ठीक पहले अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया गया था, अब तक जमानत नहीं हुई है, और अब विधानसभा चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस के दो नेताओं के खिलाफ ED की Raid, एक को गिरफ्तार किया गया है। क्या कुछ कहना है इस पर आपका?
देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं इस पर कोई टिप्पणी इसलिए नहीं करना चाहता कि ये केंद्र की सरकार की ये कार्यकर्ता लोग हैं उनके, और जब जब भी इनको पास इनको आदेश मिलता है इन कार्यकर्ताओं को, बाकी जो इनकी और जो शाखाएं हैं उनमें से एक शाखा ये भी है, ये तमाम ये बजरंग दल और ये तमाम जो आर एस एस के और बी जे पी के जो और बहुत सारे पन्ना प्रमुख वगैरह इस तरह के जो उनके हैं, ऐसा ही ये जो है E D, C B I, ये सब इनके इन शाखाओं के हिस्सेदार हैं।
हम्म
ये कोई आज कोई नई बात नहीं है। <clears throat> कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के ऊपर, नेताओं के ऊपर, आप याद कीजिए कर्नाटक के चुनाव में, कर्नाटक के चुनाव से पहले इन्होंने कांग्रेस के नेताओं के साथ जो हश्र किया और जिस तरह से इन्होंने जी भर के अत्याचार किए,
हम्म
और उसका नतीजा ये हुआ कि कर्नाटक की जनता ने इनको जवाब दिया।
हम्म
इनको ऐसा जवाब दिया कि हनुमान जी को लेकर वहाँ निकले थे, हनुमान जी ने ऐसी गदा चलाई कि वहाँ नज़र नहीं आया और सरकार कांग्रेस की बनी और हनुमान जी ने वहाँ कांग्रेस को आशीर्वाद दिया। तो ये ED वीडी सब ध्वस्त हो गए, वहाँ कोई मतलब नहीं होता।
अब जो केसेस वेसेस तो बनाएंगे भाई, ताकत है इनकी, सरकारी आ, सरकार इनके पास में है, सारी एजेंसियां इनके पास में, तो बनते रहेंगे ये केस। तो अभी और भी कई जगह है इन्होंने जो किया, जहाँ जहाँ ED गई है, राजस्थान में देखिए गए, <clears throat> वहाँ जिन जिन पर इन्होंने ED की, की तलवार चलाने की कोशिश की, वो उल्टी धार जो है इनको लगी
हम्म हम्म
और आज जो है वो तमाम लोग जीत के आए जिनके यहाँ ED का हुआ। तो यहाँ भी हरियाणा में भी ऐसे ही कर रहे हैं। तो ये इनका एक मोडस ऑफ ऑपरेंडिस है, इसमें कोई कोई नई चीज़ नहीं कर रहे हैं, वो तो जैसे करते आए वैसे ही कर रहे हैं और उसका नतीजा भी यहाँ भी वही होने वाला है कि ये लोग सब जीत के आएंगे। पर ये अच्छा है कि एक तो दो चीज़ें कर दी, एक तो टिकट तो इन लोगों की सुनिश्चित थी ही थी, लेकिन जीत सुनिश्चित कर दी।
हम्म टाइमिंग को लेकर कुछ सवाल उठ रहे हैं कि दो दिन पहले अमित शाह आते हैं महेंद्रगढ़ में, उसके बाद दो दिन के बाद ED की Raid शुरू हो जाती है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा को परेशान करने की तैयारी तो नहीं है ये?
मेरे ख्याल से बीजेपी अपने आप को परेशान कर रही है, हुड्डा साहब को परेशान नहीं कर रही है, ये खुद को परेशान कर रहे हैं।
हम्म
और ये जो है, ये जो इनकी जो तरीक़ा है, किसी भी जो समुदाय के जो लोग हैं उनको पसंद नहीं आ रहा कि भाई चुनाव चुनाव होता है, चुनाव जो है जनता को आप अपने विचार रखिए उससे जीतिए, लेकिन ये ED और लठ और बंदूक से चुनाव नहीं जीते जाते।
हम्म दीपेंद्र हुड्डा हरियाणा भर में निकले हैं, हरियाणा मांगे इंसाफ पद यात्रा कर रहे हैं, बादशाहपुर में भी आए और दक्षिण हरियाणा में भी गए। किस तरह का समर्थन मिल रहा है आपको लोकसभा चुनावों के बाद?
सब देखिए, मैं अभी बहुत ज़्यादा जगहों तो नहीं गया हूँ। <clears throat> मैं तो आ, चुनाव का जिस दिन परिणाम आया है, चार तारीख को आया है, पाँच तारीख से जब मैंने फैसला किया कि मैं यहाँ यहीं वो गांव में रहूँगा, और मैं जिन मुझे साढ़े सात लाख लोगों ने मुझे जो अपने अपने दिलों में बसा कर जिन जिन के यहाँ मैं पहुँच सका या जिन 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 तक मेरा परिवार पहुँच सका या जिन जिन तक मेरे पार्टी के कार्यकर्ता और वो जनता जो जिसके अंदर उत्साह था, जो मुझे इस चुनाव में जीतता हुआ देखना चाहती थी, <clears throat> वो जिसने जहाँ जहाँ तक बात पहुँचा सके मुझे वोट मिला।
हम्म हम्म
कुछ जगहों पे हम लोग नहीं जा सके, तो मैं ये समझता हूँ कि <clears throat> मुझे जिन्होंने दिया उनका एहसानमंद होना चाहिए, <clears throat> जिन्होंने नहीं दिया मुझे उन तक पहुंचना चाहिए, ये मेरा फ़र्ज़ है।
हम्म हम्म
मैं बहुत पॉजिटिव तरह का व्यक्ति हूँ जो जिन्होंने नहीं दिया मैं उसको सोच के अपने आप को मायूस करूं, बल्कि मैं ये देखता हूं कि जिन्होंने मुझे दिया मैं उससे खुश हो जाऊं, क्योंकि मुझे बहुत मिला है। और अब पंद्रह दिन के अंदर अगर साढ़े सात लाख वोट मिला है तो सही मायने में तो ये पचास हज़ार वोट रोज़ाना मिला है। तो मैं इतने, इतने ये, ये लोगों का प्यार है, जो ये मैं इसको गिनतियों में नहीं गिनूंगा, ये वोट है। और इनके परिवार भी हैं भाई, तो इनके परिवारों का भी मुझे आशीर्वाद मिला है। मैं उस दिन से यहाँ काम कर रहा हूँ और मैं जो भी यहाँ की समस्याएं उन समस्याओं को लेकर निकल रहा हूँ। लोग भी मेरे साथ हैं, अधिकारियों के बीच में जा रहा हूँ। हमारे यहाँ एक थोड़ा सा विश्वास नहीं बन रहा था, आ, कुछ आ, हमारे नेताओं में भी विश्वास नहीं बन रहा था। वो गिनतियों में लग गए थे, आंकड़ों में लग गए थे, कहाँ से कितना वोट मिलेगा, कहाँ से कैसे वोट मिलेगा। तो उस गिनतियों में निकल के वो बेचारे मेरे मेरे मेरा विरोध नहीं कर रहे थे, लेकिन मेरे साथ आ, मेरी उसको देख रहे थे कि मेरी मेहनत को भी देख रहे थे और ये भी देख रहे थे कि कि इन गिनतियों में कैसे पूरा मैं पूरा पर कर पाऊँगा। लेकिन वो ये नहीं देख पा रहे थे कि कांग्रेस का कार्यकर्ता और कांग्रेस की और इस क्षेत्र की जनता, उसने कमान अपने हाथ में ले ली थी। यानी बस्ते बंटने के बाद भी बूथ पर बस्ते नहीं लगे, पर फिर भी लोगों ने वोट अपने आप देना शुरू किया। किसी सी पर्ची बनवाई, कहीं जाके वोट दिया। वो ढूंढते ही रहे कि हम कहाँ से जाएं, लेकिन जाके अंदर जो दबाया उन्होंने वो हाथ के चुनाव चिन्ह पे वोट दबाया। तो मैं मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, मेरे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है कि ये चीज़, और इससे मेरे कांग्रेस के नेताओं के अंदर भी विश्वास जगा है, उनके अंदर भी इस बात का एहसास हुआ है कि नहीं, हम हम इस बात को जो है अब आने वाला चुनाव कोई भी क्यों ना हो, पार्टी अगर किसी को भी कैंडिडेट बना के भेजेगी तो हम सब लोगों को हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम जी जान से लग जाएं। और ये ये अभी विधानसभा के अंदर मैं देख रहा हूँ कि गुड़गांव लोकसभा क्षेत्र के अंदर लोगों के अंदर ये एक हो गया है कि इस बार भाई हम नौ की नौ सीटें जिताएंगे और जिताने के लिए पूरा प्रयत्न कर रहे हैं और ये और हम लोग भी लगे हुए।
हम्म अच्छा लगता है कि इस पदयात्रा के बाद विधानसभा चुनाव में कुछ हालात बदलने वाले हैं कांग्रेस के लिए। लोकसभा में दस में से पाँच सीटें जीती थी, जिसमें पचास से ज़्यादा विधानसभा सीटों पर आपकी जीत हुई थी।
कुछ हालात बदलने वाले हैं, हालात तो बहुत ज़्यादा बदलने वाले हैं। आ, मैं बड़ी देसी भाषा में और जो नारे वाली भाषा होता है मैं उसमें कह सकता हूँ कि लोकसभा में कांग्रेस पार्टी ने बीजेपी को हाफ कर दिया और असेंबली की सीटें में पचास तक पहुँच गई और तो इसमें तो मतलब विधानसभा में तो इनको साफ कर दी।
भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेता कह रहे हैं कि कांग्रेस के कुछ नेता हमारे टच में हैं, और अब इधर भी कांग्रेसी नेता कहने में लगे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के भी कुछ नेता हमारे टच में हैं। दक्षिण हरियाणा के दो दिग्गज नेता आजकल भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में बयानबाजी नहीं कर रहे हैं, तो क्या कहेंगे कि कौन टच में है raj babbar के इस वक्त, किसको ज्वाइन कराने वाले हैं दक्षिण हरियाणा की राजनीति में?
<laughs> देखो भाई, मैं अपने आप को इतना बड़ा नहीं मानता हूँ कि मैं किसी को ज्वाइन कराऊं, और मैं इतना जानता हूँ कि जिनको मेरा मेरा बड़ा एक उसूल है, गुरबाणी में एक लफ्ज़ है, ज्यों तो प्रेम खलन का चाहो, सिर धर तली गली मुरियाओ। तो मैं इस बात में यकीन करता हूँ कि मेरे साथ वही लोग चल सकते हैं जो मोहब्बत करना जानते हों, मेरे साथ वही चल सकते हैं जो सीधा रास्ता चलना जानते हों, मेरे साथ वही चलने चल सकते हैं जो जो सीधा देखते हैं और सीधा चलते हैं और दिल से चलने और अपने आप को समर्पण करने की उसमें। मैं ना धोखेबाजों के साथ में चलता हूँ, ना मैं चालबाजों के साथ में चलता हूँ, ना मैं ऐसे लोगों के साथ में चलता हूँ जो खुदगर्ज हैं।
हम्म हम्म
तो मैं नहीं जानता कौन आने वाला कौन जाने वाला, जिसको ज्वाइन कराने वाले हैं लोग कराते रहें, जिसको रखने वाले रखते रहें, मेरी सेहत पे किसी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म
मैंने अपना काम करना है, मैंने उन लोगों के लिए काम करना है कि जिन लोगों के दिलों में कहीं ना कहीं मेरे लिए जगह बनी है, और मैं अपने नेतृत्व के लिए काम करूंगा।
हम्म
मुझे ऐसे फुलतरूस लोगों के बीच में मेरा कोई लेना देना नहीं है।
Raj babbar ने कहा था कि मैं सपनों के शहर से उम्मीदों के शहर में आया हूं, बस तो गए यहाँ पे। मैंने देखा है कि सक्रिय राजनीति भी कर रहे हैं। क्या पार्टी में कोई कोई बड़ी जिम्मेदारी निभाने वाला है raj babbar?
देखिए, जिम्मेदारियों से काम नहीं होते कि मुझे कोई पद दे देगा। मैंने आज तक कभी ज़िंदगी में कोई पद नहीं लिया
हम्म
और मैं बड़ी विनम्रता से कहूँगा, ईश्वर से डर के कहूँगा कि मैं कोई इसमें घमंड नहीं है।
हम्म
मैं कभी मांगने नहीं जाता।
हम्म
मुझे जो ईश्वर मेरे अंदर जो मुझे जो एक प्रेरणा देता है या मुझे काम करने की शक्ति देता है, जो मुझे सामर्थ्य देता है, अगर उस सामर्थ्य को उसके साथ मैंने कुछ काम करता हूँ, मुझे मेरे अग्रज, मेरे लोग, मेरे नेता अगर मुझे किसी काम के लिए समझते हैं तो मैं बिल्कुल सर झुका के उस काम को करता हूँ।
हम्म
तो मैं कभी मेरे लिए कौन क्या पद क्या नहीं, अरे मुझे मेरा फ़र्ज़ बनता है, मैं एक कार्यकर्ता हूँ, मैं पार्टी के लिए काम करूँ।
हम्म हम्म लोकसभा चुनाव में जिस जिस मुद्दे को raj babbar ने उठाया वो कहीं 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 ना कहीं सिरे चढ़ता दिखाई दे रहा है। मुख्यमंत्री ने अस्पताल को लेकर अब अधिकारियों की टीम भेजनी शुरू कर दी है, कूड़े का निस्तारण शुरू हो गया है, कूड़े का समाधान होना शुरू हो गया है शहर के अंदर। तो लोकसभा चुनाव में हालांकि आरोप जरूर लगा रहा था भारतीय जनता पार्टी के नेता कि raj babbar उन मुद्दों को उठा रहा है जो विधायक के मुद्दे हैं, जो पार्षद के मुद्दे हैं।
विधानसभा चुनाव भी नज़दीक है, सुगबुगाहट है कि raj babbar अब लोकसभा चुनाव के बाद विधानसभा चुनाव की तैयारी कर रहे हैं, पारी खेलने की तैयारी कर रहे हैं, ताल ठोकने की तैयारी कर रहे हैं।
देखिए साहब, पूरी मेरे चुनाव के अंदर पहले दिन से ही मैंने जब ये आके कहा था कि मैं <clears throat> किसी व्यक्ति या किसी पार्टी के ख़िलाफ़ चुनाव लड़ने नहीं आया हूँ, मैं गुड़गांव क्षेत्र की समस्याओं के ख़िलाफ़ चुनाव लड़ने के लिए आया हूँ। और मैं मैंने उस बात से बिल्कुल अपने आप को कहीं भी विचलित नहीं किया। मैं एक ही लक्ष्य लेके निकला था। मुझे ज़रूर लोगों ने कहा कि मैं पार्षद के चुनाव लड़ रहा हूँ, ये सांसद ये संसद का चुनाव है, ये सांसद बनना चाहते हैं या पार्षद बनना चाहते हैं, बहुत मजाक पड़ा मेरा। तो मैंने फिर एक बहुत ही विनम्रता से कहा कि जो लोग अपने लोगों की समस्याओं के बारे में, वो रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी में वो क्या उनको तकलीफ़ें, अगर उसके बारे में वो नहीं समझ सकते तो उनसे वोट लेने का कोई अधिकार नहीं है। और मैं मुझे जो वोट मिला है मैं उसके लिए काम कर रहा हूँ। मुझे और मैं और चाहता हूँ कि मैं और लोगों के लिए काम करूँ। तो मेरे लिए ये चाहे कूड़े की बात कहना, चाहे सीवर की बात कहना, चुनाव हारने के बाद में सो कॉल्ड भी मैंने जो इस बात को उठाता रहा, लोगों के बीच में जाता रहा, यहाँ के अधिकारियों से मिलता रहा। तो बिल्कुल आपने सही कहा कि जब जब मैं गया हूँ, जाने के बाद में कुछ हरकत हुई, हरकत के बाद में जो यहाँ का एक जो एक फ्रॉड सीरिया का सी सी मैं तो नहीं जानता, लेकिन काम नहीं किया उसने, उस कंपनी का जो सफाई के लिए जिम्मेदार थी उसका टेंडर कैंसिल कर दिया। लेकिन मैं ये समझता हूँ ये सब ये मिली भगत थी। ये सबको इधर टेंडर कैंसिल किया, उधर दूसरे दिन जो है दो दिन छोड़ के वो स्टे ले आया। तो अब ना कोई दूसरा कंपनी की सफाई के लिए आ सकती है, ना उसको निकाला जा सकता है। तो ये भी बड़ा एक, क्योंकि बड़ा उसका बहुत प्रभाव है बीजेपी के अंदर उस व्यक्ति का जिसको ये टेंडर दिया गया था। तो नेचुरली ये, ये सब गफलत में ही रह गया। लेकिन फिर भी यहाँ पे सभी लोगों ने मुद्दा उठा लिया ये सफाई का, आम लोगों ने इसको पकड़ना शुरू कर दिया, हमारे जो प्रत्याशीगण थे उन्होंने पकड़ना शुरू कर दिया, चीफ सेक्रेटरी वहाँ से नीचे आ गए, यहाँ की उन्होंने मीटिंग ली सब अधिकारियों की। उसके बाद में मुख्यमंत्री जी ने वहाँ से बयान दिया कि मैं यहाँ अगर इस हफ्ते एक हफ्ते के अंदर नहीं हुआ तो मैं Raid मारूंगा। तो उधर मुझे भी आश्वासन दे दिया कि आठ दिन के अंदर आप हमारा काम देख लीजिएगा। तो ये तमाम चीज़ें चलती रहीं। और उसके बाद मैं जब वो उस तरफ गया एन जी टी के वो जो है जो वहाँ पे जो वेस्ट जहाँ पे डंप करते हैं वहाँ पर गया, तो वहाँ पर जाकर मैंने देखा जहाँ पे मजदूर की हत्या हो गई, मतलब मर गया था उसका, तो उस वहाँ गया और वहाँ के उस इशू को उठाया और मैंने एन जी टी की जो लेटेस्ट रिपोर्ट है उसके बारे में जब यहाँ पर उदाहरण दिया तो हरकत हुई, सब लोग निकलना शुरू हो गए और अखबारों में छपा। तो मैं मैं उसके लिए शुक्रगुजार हूँ हाई कोर्ट का जो वहाँ के जो जजेस है, जो कमेटी बनाई है, उन्होंने संज्ञान लिया इमीडिएटली। और उसके बाद यहाँ से अब यहाँ भी हरकत शुरू हो गई कि इसको हटाने वाले हैं, यहाँ ये करने वाले हैं, कूड़ा उठवाने वाले हैं, वेस्ट मैनेजमेंट के लिए सब कुछ हो रहा। ये बहुत पहले कुछ हो जाना चाहिए था, लेकिन नहीं हुआ। मैं देख रहा हूँ कि अभी जितनी सफाई का काम होना चाहिए था, मैं अस्पताल की तरफ गया और अस्पताल के लिए जब जानकारी ली, पता लगा अस्पताल तोड़ के वहाँ टैक्सी स्टैंड बनाया हुआ। जब इसके बारे में बातचीत करना शुरू किया तो आ, मंत्री आ गए, एक मंत्री आके उन्होंने बयान दे दिया, मुख्यमंत्री ने बयान दे दिया कि हमने सब विधानसभा में पास हो गया है, बजट पास हो गया, हम सात सौ बेड का जो है वो हॉस्पिटल बना रहे हैं। बस स्टैंड गया तो बस स्टैंड में भी चर्चा हो गई, बस स्टैंड जो बनाने वाले हैं। और ये तो ये चीज़ जो है, तो मुझे लगा हमारे जो यहाँ से जीत के गए हैं सांसद जी, जो केंद्र में मंत्री हैं, वो भी आ गए, उन्होंने भी अधिकारियों की मीटिंग ले ली। तो मुझे लगा लग रहा है कि अब सामने मैं आगे आंदोलन को क्यों नहीं बढ़ा रहा हूँ, उसका कारण है कि बारिश आ गई है। अगर मैं किसी आंदोलन को लेकर चलता हूँ, अगर मान लीजिए मैंने कोई इस तरह का कोई कदम कदम उठाया मैंने, तो उससे पब्लिक को और तकलीफ होगी। तो मैं शांति से बैठा हुआ हूँ, पर मैं देख रहा हूँ कि किस तरह से लिफाफा राजनीति हो रही है कि जो आता है वो कोई ना कोई बयान देता है, लिफाफे में बंद करता है और प्रेस में भिजवा देता है। तो ना ये चाहे वो अधिकारी आ रहे हैं, चाहे यहाँ के जो जीते हुए सांसद और मंत्री हैं वो आ रहे हैं, चाहे वो चंडीगढ़ से लोग आ रहे हैं, तो मुझे इनकी तमाम इनकी कार्यप्रणाली में बड़ी हंसी आ रही है। ये क्या बड़े बड़े बजट बताने की कोशिश कर रहे हैं, हम ये बजट यहाँ देंगे, ये बजट कहाँ से दोगे भाई? डेढ़ महीने की सरकार, डेढ़ महीने की सरकार नहीं, आचार संहिता लगने वाली है। तो कुछ फौरी काम तो करो। तो ऐसे, और तुमने इसका मतलब दस साल यहाँ रहने के बाद एक्सेप्ट किया कि तुमने अस्पताल नहीं बनाया, तुमने ये एक्सेप्ट किया कि बस स्टैंड नहीं बनाया दस साल की सरकार में, तुमने ये एक्सेप्ट किया कि दस साल के अंदर तुमने ये कूड़ा साफ नहीं किया, तुमने ये एक्सेप्ट किया कि आ, सीवर नहीं तुमने साफ किए, तुमने ये एक्सेप्ट किया कि तुमने बांदवाड़ी में जो आ, कूड़ा घर है जहाँ पर आप कूड़ा जमा करते हो, वहाँ कूड़ा एन जी टी के अनुसार जमा होना ही नहीं चाहिए था।
आपकी सक्रियता के बाद ही कहीं ना कहीं राव इंद्रजीत सिंह ने अब सी बी आई जांच की मांग की है उस सफाई कंपनी के खिलाफ।
मुझे खुशी है इस बात की। मैं तो ये शुरू से कहता हुआ आ रहा हूँ कि चुना हुआ व्यक्ति जो है, आज अगर वो सांसद कहलाते हैं तो बी जे पी के सांसद बाद में, पहले गुड़गांव के सांसद हैं।
हम्म।
तो इसलिए उनका ये फर्ज बनता है। ये फर्ज नहीं बनता कि जिसने वोट दिया उसी के लिए काम करें, ये फर्ज नहीं बनता उनका।
हम्म।
उनका फर्ज ये बनता है गुड़गांव गुड़गांवा क्षेत्र, लोकसभा क्षेत्र के रहने वाले लोग, चाहे वो गुड़गांवा ज़िले के हों, चाहे वो रेवाड़ी ज़िले के हों, चाहे वो मेवात ज़िले के हों, उनकी प्रगति वोट ना देने वाले के लिए आपकी आपकी जिम्मेदारी ज़्यादा है कि आप उसके लिए ज़्यादा काम करें, इसलिए कि क्यों नहीं उसने आपको वोट दिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप ये मत सोचिए कि वह आपका दुश्मन है, ये सोचिए कि आपने उसके लिए कुछ नहीं किया है इसलिए वो आपके साथ पास नहीं आना चाहता। तो मैं तो इस तरह की राजनीति करने वाला व्यक्ति हूँ।
हम्म। कांग्रेसियों में ना एक और, और भी सुगबुगाहट है कि raj babbar जिस तरह से सक्रिय तौर के ऊपर हरियाणा में राजनीति कर रहे हैं, तो जो विधानसभा चुनाव की टिकट है वो भी raj babbar के रास्ते से होकर जा रही है, गुजर रही है कि raj babbar चाहेंगे जिसको उसको टिकट मिलेगा। इस बात में कितनी सच्चाई है?
ना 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 ना, मैं किसी गलतफहमी में नहीं हूँ, ना ही मैं किसी खुशफहमी में हूँ। मैं हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि मुझसे सलाह ली जाए, लेकिन फैसला तो उन लोगों का। मैं बीस दिन में गुड़गांवा को क्या जान पाऊंगा?
हम्म। हरियाणा की टिकटों की बात कर रहा हूँ बब्बर साहब मैं।
मैं हरियाणा की टिकटें छोड़िए सब, मैं हरियाणा के बारे में मैं इतना ही कह सकता हूँ कि हरियाणा के हर क्षेत्र में मेरे मित्र हैं, दोस्त हैं। आ, मैं यहाँ पहले भी कैंपेन के लिए आता रहा हूँ और मैंने कांग्रेस के लिए भी यहाँ पे जो है काम किया है।
हम्म।
दस साल पहले जो सरकार बनी थी हमारी कांग्रेस की, उसके दौरान भी मैं यहाँ आया हूँ।
हम्म।
यहाँ पे मैंने चुनाव में मैंने हिस्सा लिया है।
हम्म।
पर मुझे ये ज़रूर है कि चाहे वो हरियाणा हो या महाराष्ट्र हो या झारखंड हो, मुझे वहाँ प्रचार के लिए भेजा जाएगा और मैं उसके लिए सहर्ष स्वीकार है मेरे लिए सभी।
हम्म।
आ, मैं पार्टी का कार्यकर्ता हूँ।
हम्म।
ये ज़रूर है कि मेरी सक्रियता मैंने यहाँ गुड़गांव में इसलिए की कि गुड़गांव ने मुझे बहुत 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 प्यार दिया है।
हम्म। एक गंभीर मुद्दे की तरफ मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा कि सावन का महीना शुरू हो चुका है और इस सावन के महीने से पहले यूपी सरकार का एक तुगलकी फरमान आया कि जो मुस्लिम दुकानदार हैं वो अपनी दुकानों के बाहर रेड़ी के सामने अपने नाम को चस्पा करें। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने फटकार जरूर लगाई यूपी सरकार को और इस फैसले को निरस्त किया। आप किस तरह से देखते हैं? हम तो उस देश में रहते हैं जो गंगा जमुनी तहजीब के चलते जाना जाता है।
सब देखिए, सबसे पहले तो इस देश की संविधान में जो एक अधिकार है उसकी रक्षा सुप्रीम कोर्ट ने करी है और उत्तराखंड हो या उत्तर प्रदेश की सरकार हो, उस बात को उस उस, उस उनका जो है इस बात की बल्कि कड़ी जो है फटकार लगाई है कि ये क्या इस तरह के काम, इस तरह की बातें करके समाज के अंदर ये क्या, मैं कहता हूँ आप मालिक का नाम, अरे मालिक का नाम तो समझ में आया जब ऐसे छोटे जब मेले लग रहे होते हैं तो लोग बहुत लो प्रॉफिट पे वहाँ पर अपने वो लगाते हैं, जो टेंट लगाते हैं या दुकानें लगाते हैं, वो लो प्रॉफिट पे होती है, क्योंकि एक के साथ ही एक हलवाई है तो पंद्रह हलवाई साथ में होंगे, दस हलवाई दो दस जो हलवाई खाना बनाने वाले हों तो खाना बनाने वाले होंगे, है ना।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत ही मामूली से प्रॉफिट पे ये लोग जो है वहाँ पे धंधा चलाते। मैं कहता हूँ चलिए सब सौ दुकानें लगी, उसमें से दस दुकानें जो हैं वो आ, जो है क्या कहते हैं वो किसी और समाज के लोगों की होंगी, पर जो उनके यहाँ काम करने वाले हैं उसका आप कैसे तय करोगे? वो तो जो कम दिहाड़ी में काम करेगा उसको उसको वो काम लगवाएंगे। अब उसकी गिनतियाँ कहाँ से लाओगे? तो इसका मतलब ये है कि आप ये चाह रहे हैं कि वहाँ पे जो है कि ये यहाँ पे काम करने वाला एक एक समाज का हो, दूसरा काम करने वाला, अरे वहाँ पे जो है दलित समाज के लोग होंगे, वहाँ पर जो है बाकी जो है रिलीजन्स के लोग होंगे, जो दिहाड़ी कम लेगा, क्योंकि मालिक को प्रॉफिट कमाना चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान, तो इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये सिर्फ जो है ये चुनाव आ गया है और चुनाव के आने के साथ साथ ये जो ट्रेंड लेके आ रहे हैं उसकी एक बार मार खा चुके हैं, फिर मार खाएंगे।
हम्म।
अब ये देश के लोग जो है इस बात को समझ गए, और ख़ासकर पढ़ा लिखा समाज भी और जो वर्किंग जो एक सोसाइटी जो काम करने वाले लोग हैं वो भी इस बात को समझ गए कि ये तो हमारे पेट पे लात मार रहे हैं।
हम्म। नहीं, ये इसके पीछे सरकार की मंशा ये भी थी कि पिछले कुछ महीनों में या पिछले कुछ साल में ये इस तरह की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल रहे कि कुछ मुस्लिम जो लोग थे वो खाने में थूक रहे थे और लोगों को परोसा जा रहा था।
साहब देखो, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, मुसलमानों में भी रिज़्क के का सम्मान करना ये ना उसके लिए जो है ये उनके धर्म के अंदर तो पानी तक के ना उसकी इतनी कदर है कि वो पानी पिलाने के लिए बहुत बड़ा सवाब का काम समझा जाता है। अगर वो किसी के खाने में थूकता है, कोई भी किसी भी ज़ात का हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी मज़हब का हो, जो किसी के खाने में थूकता है उसका खाना ख़राब होता है। ये हमारे बचपन में हमें सिखाया गया है।
हम्म।
मैं नहीं मानता कोई हिंदू है या मुसलमान, वो बेहुदा है
हम्म। हम्म।
जिसको अन्न के ऊपर अगर कोई भी किसी भी ज़ात का क्यों ना हो, मैं उस आदमी का कभी भी मैं धर्म नहीं पूछूंगा, बल्कि मैं ये कहूँगा कि वो वो आदमी दिमागी तौर पर वो आदमी ज़रूर जो है या तो बीमार है या उसको पता ही नहीं वो कर क्या रहा है, क्योंकि वो अपने ही ज़िंदगी के अंदर अपने लिए एक बहुत बड़ा जो है अपने अपना नुकसान कर रहा है कि ऊपर वाला देख रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म, शुक्रिया। तो ये हमारे साथ कांग्रेस के दिग्गज नेता raj babbar जी हैं, जो कि हरियाणा की इस राजनीति में सक्रिय तौर के ऊपर दिखाई देने लगे हैं। अब पार्टी आने वाले वक्त में क्या कुछ महत्वपूर्ण जिम्मेदारी से इन्हें नवाजती है, ये आने वाले कुछ वक्त के बाद जरूर साफ हो पाएगा। कैमरामैन प्रवीण कुमार के साथ नीरज वशिष्ठ, gurugram, हरियाणा तक।